Namaskar Doston, Uttar pradesh में Akhilesh यादव को सैंतीस सीटें मिली हैं और कांग्रेस को छह सीटें, यानी उत्तर प्रदेश में इंडिया का गठबंधन तैंतालीस सीटें जीता है। और इसके बाद अब ये सवाल उठने लगा है कि वो विधायक जो राज्यसभा चुनाव के वक्त Akhilesh यादव को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी के खेमे में जाकर खड़े हो गए, उन्होंने राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग की, अब आखिर उनका भविष्य क्या होगा। दोस्तों, लखनऊ में सियासी सूत्रों से यह पता चला कि जब Akhilesh यादव को उत्तर प्रदेश में सैंतीस सीटों पर जीत मिल गई तो इन तमाम विधायकों ने, इन तमाम नेताओं ने अपना एक माफीनामा अलग-अलग नेताओं के जरिए Akhilesh यादव तक पहुंचवाया और उस माफीनामे में ये बात पहुंचवाई कि इन लोगों ने जो गलत किया उसके लिए ये माफी मांगते हैं और इन्हें पार्टी में वापस ले लिया जाए। Akhilesh यादव ने उस पर क्या कहा, Akhilesh यादव ने उस पर क्या रिएक्शन दिया, उस पर भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको उन चेहरों से रूबरू करवा देते हैं कि वो कौन से चेहरे थे जिन्होंने राज्यसभा चुनाव के वक्त क्रॉस वोटिंग करके Akhilesh यादव को धोखा दिया था। सबसे पहला चेहरा आपको दिखाते हैं दोस्तों, समाजवादी पार्टी के बागी नेता रायबरेली से मनोज पांडे, ऊंचाहार के विधायक, इनको आप जानते हैं। अमित शाह ने इनको भाजपा में ज्वाइन करा दिया है, ये भाजपा में शामिल हो चुके हैं। ये चायल की विधायक है पूजा पाल, समाजवादी पार्टी की, ये भी बागी हैं। राज्यसभा चुनाव के वक्त इन्होंने भी बगावत कर दी थी। उसके बाद का जो नाम है वो नाम फैजाबाद यानी अयोध्या से अभय सिंह गोसाईगंज के विधायक, इन्होंने भी राज्यसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोटिंग की। रितेश पांडे जो अंबेडकर नगर में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी थे, चुनाव हार गए, पूर्व सांसद। राकेश पांडे उनके पिता हैं, ये समाजवादी पार्टी के विधायक हैं और इन्होंने भी Akhilesh यादव को धोखा दिया था। अमेठी गौरीगंज सीट राकेश प्रताप सिंह, अमेठी में स्मृति ईरानी को ये जिता नहीं पाए, अब शर्मिंदा है, पार्टी में बने रहना चाहते हैं। और ये सिराथू की विधायक पल्लवी पटेल, जिन्होंने अपना गठबंधन ही अलग कर लिया था। अब दोस्तों सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर Akhilesh यादव ने इन नेताओं को माफ करने पर, इन नेताओं को पार्टी में वैसे ही वापस लेने पर क्या कुछ कहा। Akhilesh यादव ने साफ-साफ संकेत दे दिए कि जिन नेताओं ने, जिन विधायकों ने राज्यसभा चुनाव के वक्त क्रॉस वोटिंग की थी और भारतीय जनता पार्टी के साथ जाकर खड़े हो गए थे, अब वो उन्हीं के साथ रहें। समाजवादी पार्टी में ऐसे नेताओं के लिए कोई भी जगह नहीं है। दो नाम आप इसमें और जोड़ सकते हैं, एक नाम विनोद चतुर्वेदी का है और एक नाम पूर्व मंत्री नारद राय का है। नारद राय बलिया लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी को जिताने निकले थे। उन्होंने समाजवादी पार्टी छोड़कर अमित शाह की मौजूदगी में भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली थी। अब Akhilesh यादव ने साफ संकेत दे दिया है कि ऐसे लोगों को जो ज्वाइन कराने की कोशिश भी करेगा उसे भी पार्टी से बाहर कर दिया जाएगा। यानी अखिलेश यादव इन तमाम नेताओं को जिनको, जिनकी तस्वीरें हमने आपको दिखाई, हम आपको एक बार फिर से दिखा देते हैं। मनोज पांडे, पूजा पाल, अभय सिंह, राकेश पांडे, राकेश प्रताप सिंह और पल्लवी पटेल, इन तमाम नेताओं को अखिलेश यादव अपनी पार्टी में लेने के मूड में नहीं है, बल्कि होगा क्या वो आपको बता देते हैं। अखिलेश यादव इस मामले में विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं, यानी कि जो स्पीकर हैं, जो स्पीकर हैं सतीश महाना जी, सतीश महाना को अखिलेश यादव एक पत्र लिख सकते हैं कि इन विधायकों की विधानसभा की सदस्यता खत्म की जाए। यानी अखिलेश यादव ये बड़ा स्टेप ले सकते हैं कि वो इन तमाम बागी विधायकों की सदस्यता खत्म करने के लिए विधानसभा स्पीकर को पत्र लिख सकते हैं, क्योंकि इन तमाम विधायकों ने पार्टी लाइन से अलग हटकर अपनी कथित अंतरात्मा की आवाज पर भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया। ऐसे में ये पार्टी की लाइन और विचारधारा और व्हिप का उल्लंघन है, इसलिए अखिलेश यादव ये कार्रवाई कर सकते हैं। दोस्तों, आपको याद होगा रायबरेली में जब राहुल गांधी के लिए अखिलेश यादव प्रचार करने पहुंचे थे तो अखिलेश यादव ने मनोज पांडे का नाम लिए बिना कहा था कि वो विधायक जो हमको छोड़कर गया है वो धोखेबाज है और वो जहां जाता है वहीं गड्ढा खोदता है। इस तरह का बयान भी आपको याद होगा। यानी अखिलेश यादव के तेवर साफ हैं, वो किसी भी कीमत पर इन नेताओं को अपनी पार्टी में वापस नहीं ले सकते। अखिलेश यादव ने संकेत दे दिए हैं कि ये जहां पर हैं वहीं रहें, अब इनके लिए हमारी पार्टी में कोई जगह नहीं है। यानी अखिलेश यादव जिन्होंने समाजवादी पार्टी का जो प्रदर्शन है उसको बेहद बेहतर किया है, सैंतीस सीटों सैंतीस सीटों पर समाजवादी पार्टी को जीत मिली है, उसका फायदा अखिलेश यादव और इंडिया गठबंधन तमाम नेताओं को हुआ है। और उसके बाद से अखिलेश यादव के तेवर साफ हैं कि जिन लोगों ने धोखा दिया, जिन लोगों ने गद्दारी की, जिन्होंने पार्टी का साथ नहीं दिया और जिन्होंने मुश्किल वक्त में समाजवादी पार्टी को पीठ दिखाने का काम किया है, अब समाजवादी पार्टी भी उनके साथ कतई खड़ी नहीं होगी।